हेलो फ्रेंड वेलकम टू मैं किचन हातियर राणना टुड़ेज अवर रेसिपी इस पॉलाउ बनाने के लिए हमने यहां पे बासमती राइस लिया है यहां पे हमने तेड़ का बासमती राइस लिया है यहां पे हमने एक पैन में मस्टर्ड ओयल गरम कर लिया है आप चाहे तो दुट्रव ओयल भी उज़ कर सकते हैं आप इस ओयल में मैं एक तेजपत्ता एक दालचीनी और तीन छूटी लाइची एड़ कर रहे हैं गरम मसाले की अच्छी सी खुश्पू आने लगी है अब इसमें मैं कटेवे प्याज एड़ करूँ दो मेडियम साइज का बारिक कटा हुआ प्याज एड़ कर रहे हैं आज को हम थोड़ा भून लेगें अब मैं इसमें एक मीडियम साइज का टमाटर एड़ करें गया है अब हम इसमें कुछ और मसाले एड़ करें गया है यहां पे हम 1.5 ती स्पून नमक एट करें, 1.5 ती स्पून हल्दी, 1.5 ती स्पून जीरे पोडर, 1.5 ती स्पून काश्मिरी लालमेश पोडर और थोड़ा सा लालमेश पोडर एट करें अब इसमें एक ग्लस पानी एट करें थोड़ा उबलने के बाद मैं प्राउंस के पीसे सेट करें अब मैं इसमें प्राउंस के पीसे सेट करें गरम मसाला एट करें गर का बना हुआ दही एट करें थोड़ा सा बॉइल होने के बाद अब मैं इसमें शक्कर एट करूँगी अब वन टीस्पून शक्कर एट करें गरम मैं शक्रत करें गरम मैं आपकर एट करें अब इसमें मैं राइस को एड़ कर दूंगे इसमें मैं एक चमिंच खी और धनिया पत्ली एड़ करूंगे उससे तीन मून बिर्यानी एजन्स एड़ करें इस पूर अद्रग लसन का पेस्ट एड़ करें दिकी फ्रेंट्स दस मिन बाद हमारा प्रांच पुलाव तयार है झाल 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 झाल